IGNOU June Exam 2023 के हजारों लाखों छात्रों के लिए महत्वपूर्ण सूचना यह है कि उनका न्यू अपडेट रिजल्ट जारी कर दिया गया है। तो चलिए लाइव आपको मैं अपने मोबाइल में दिखाता हूं कि IGNOU का रिजल्ट आप सभी लोग कैसे देखेंगे। जो भी छात्र जून एग्जाम 2023 में अपना एग्जाम दिए थे तो उनका रिजल्ट आना शुरू हो गया है। न्यू अपडेट IGNOU ने जारी कर दिया है। तो चलिए लाइव मैं आपको दिखाता हूँ कि रिजल्ट आप लोग कैसे देखेंगे अपना। IGNOU June Exam 2023 का अपना रिजल्ट देखने के लिए सबसे पहले आपको IGNOU के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है। जब आएंगे यहाँ पे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा रिजल्ट का, सबसे ऊपर ही डाउनलोड के बगल में, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे एक नया पेज आपके सामने खुल के आ जाएगा। यहाँ पे रिजल्ट आपको ये नीचे वाला नहीं है, यहाँ ऊपर देखेंगे तो लिखा हुआ है टर्म एंड, केवल टर्म एंड लिखा हुआ है। इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे एक नया होम पेज आप सभी के सामने खुल के आ जाएगा। सबसे नीचे आएंगे तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है जून 2023 एग्जाम रिजल्ट, इस पे आप सभी को क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे ये सामने आपका पेज खुल के आ जाएगा। इसका जो डायरेक्ट लिंक है वो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग वहां से क्लिक करके डायरेक्ट यहां आ सकते हैं और अपना रिजल्ट देख सकते हैं। देखिए term end exam result June 2023, status देखिए जुलाई 11 2023 का अपडेट किया हुआ है। इंटर योर इनरोलमेंट नंबर, यहाँ पे अपना इनरोलमेंट नंबर जो आपका होगा वहाँ पे आपको यहाँ पे सबमिट करना होता है और तब आपका रिजल्ट दिखाने लगेगा। मान लीजिए आपका रिजल्ट अभी नहीं आता है, कुछ इस तरीके से दिखाता है। जब आप अपना इनरोलमेंट नंबर सबमिट करते हैं और इस तरीके से लिख कर आता है रेड कलर में कि enrolment number not found, result yet to be declared, तो यानी समझ लीजिए कि अभी आपका जो रिजल्ट है आपका वो नहीं आया है। लिंक आ जाता है तो सब्जेक्ट वाइज, कोर्स वाइज एक एक करके IGNOU में रिजल्ट आता है। ठीक है, तो मान लीजिए आपका अभी रिजल्ट नहीं आया है, कुछ दिन वेट करिए, आपका भी रिजल्ट अपडेट होते हुए जाएगा। यानी कि डेली आपको यहाँ पे चेक करते रहना है, जो स्टेटस दिखा रहा है जुलाई 11 2023, ऐसे ही स्टेटस अपडेट होते रहेगा और एक एक करके आप सभी का रिजल्ट आता रहेगा। तो स्टेटस आपको चेक करना है कि कब अपडेट हुआ है, फिर इनरोल नंबर सबमिट करना है। अगर आएगा तो दिखाएगा, नहीं आएगा तो इनरोल नंबर नॉट फाउंड ऐसा ही दिखाएगा। ऐसे ही IGNOU में रिजल्ट आता है। IGNOU संबंधित अन्य कोई भी प्रश्न आपके मन में रहे तो निसंकोच आप हमसे कमेंट करके अवश्य पूछ सकते हैं। आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, Instagram पे फॉलो कर सकते हैं।